नीट परीक्षा के अभ्यर्थियों को राजस्थान रोडवेज निःशुल्क यात्रा की सुविधा प्रदान कर रहा है। रोडवेज की ओर से अभ्यर्थियों को एडमिशन कार्ड दिखाने पर साधारण और एक्सप्रेस बसों में निःशुल्क यात्रा करवाई जाएगी। राजस्थान रोडवेज के महाप्रबंधक नवीन जैन ने बताया कि रोडवेज प्रशासन ने इसके लिए सभी तैयारियाँ पूरी कर ली हैं। यात्रा के दौरान कोरोना गाइडलाइंस की पालना भी करवाई जाएगी।
माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी के निर्देश पर राजस्थान रोडवेज द्वारा कल की जो तेरह तारीख की नीट परीक्षा है, उसके लिए रोडवेज द्वारा सारी तैयारियाँ कर ली गई हैं। जो जो हमारे केंद्र हैं जहाँ से कि बच्चों के जाने की संभावना है, वहाँ पर एक्स्ट्रा बसें उपलब्ध रहेंगी। जैसे ही हमारे वहाँ मैनेजर ऑपरेशन को ये लगेगा कि एक्स्ट्रा बसों की मांग है तो एक्स्ट्रा बसें चला दी जाएंगी जरूरत के हिसाब से। और इसके अलावा माननीय मुख्यमंत्री जी की घोषणा के अनुरूप आज 12 तारीख को अगर कोई व्यक्ति इस केंद्र पर पहुंचना चाहता है, कल 13 तारीख को अगर वो आना जाना चाहता है और परसों अगर कोई वापसी करना चाहता है तो 12 से लेके 14 तक बच्चों को केवल परीक्षा के लिए जो नीट की परीक्षा का एडमिट कार्ड है उसको दिखाने के आधार पर पूरी तरह से निःशुल्क यात्रा दी जाएगी। और अगर उसके साथ उसके कोई माता-पिता या कोई अन्य व्यक्ति ट्रैवल करते हैं तो उनको अपनी टिकट उसी तरह से लेनी है जिस तरह से नॉर्मली वो लेते हैं। थर्मल स्क्रीनिंग कंपलसरी करते हैं और थर्मल स्क्रीनिंग में यदि कोई व्यक्ति टेम्परेचर उसका ज़्यादा आता है तो उसे ये कहा जा सकता है कि वो बस से यात्रा न करें। उसके अलावा मास्क कंपलसरी है बसों में बिल्कुल। और इसके अलावा हमने सभी यात्रियों, सभी जो स्टूडेंट्स हैं उनको ये भी हमारे आदेश में आग्रह किया है कि वो अपने साथ सैनिटाइज़र की बोतल ज़रूर रखें, ताकि समय-समय पर अगर उनको कोई चीज़ यूज़ करनी पड़ती है, हाथ लगाना पड़ता है, तो वो अपने हाथ साफ़ करते रहें।